हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है RK CLASSES YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्राचीन बौद्धिक शिक्षा प्रणाली की, जिसको हम वैदिक शिक्षा भी बोलते हैं। हम बात करेंगे कि वेदों के टाइम पर शिक्षा कैसे दी जाती थी। इसके कई नाम हैं, इसको हम प्राचीन भारतीय वैदिक शिक्षा भी बोलते हैं, गुरुकुल प्रणाली भी बोलते हैं और बौद्धिक शिक्षा प्रणाली भी इसको बोलते हैं। तो ये वीडियो d.el.ed और B.Ed दोनों एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। इसमें देखिए तीन चार तरीके से क्वेश्चन घुमाकर पूछा जाता है, जैसे शिक्षा के प्राचीन भारतीय दर्शन अथवा तथा गुरुकुल प्रणाली का वर्णन कीजिए, प्राचीन भारतीय वैदिक दर्शन तथा गुरुकुल प्रणाली का वर्णन पूछा जा सकता है, या प्राचीन भारत की वैदिक शिक्षा प्रणाली की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, समाज की शिक्षा में ये विशेषता कहाँ तक पाई जाती है, अथवा प्राचीन भारत में शिक्षा के क्या आदर्श थे, वर्तमान शिक्षा का संगठन करते समय इनका मूल्यांकन कीजिए। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राचीन सबसे पहले बात करते हैं प्राचीन भारत में शिक्षा का जो शिक्षा होती थी ना भारत प्राचीन भारत में, वो ज्ञान का स्रोत होती थी। ज्ञान का स्रोत, उसे लोक और परलोक को सुधारने का माध्यम माना जाता था। वास्तव में pracheen siksha धर्म से प्रेरित थी। इसका प्रमुख कारण प्राचीन भारतीय विचारधारा तथा जीवन दर्शन का पूर्ण रूप से धर्म प्रधान होना था। जीवन का प्रत्येक क्षेत्र, चाहे वो आर्थिक हो, राजनीतिक हो, सामाजिक, सब पर उस टाइम पर धर्म का प्रभाव होता था। आर्यों के जीवन का मुख्य उद्देश्य था मोक्ष की प्राप्ति। अतः जीवन की प्रत्येक क्रिया मोक्ष प्राप्ति के लिए संपादित की जाती थी। वो काम किया जाता था जिससे मोक्ष की प्राप्ति हो। इस विचार का शिक्षा पर भी प्रभाव पड़ा है। तो उस टाइम पर जो शिक्षा दी जाती थी वो कहीं ना कहीं धर्म से तो जुड़ी होती ही थी, अन्य पहलुओं से भी जुड़ी हो, जुड़ी होती थी। उस काल में शिक्षा को न केवल ज्ञान प्राप्त करने का माध्यम माना जाता था, अपितु शिक्षा मोक्ष प्राप्त करने का भी एक साधन मानी जाती थी।
अब हम बात करते हैं उस टाइम पर बौद्धिक शिक्षा प्रणाली के क्या उद्देश्य थे। प्राचीन बौद्धिक शिक्षा प्रणाली के उद्देश्य। पहला उद्देश्य होता था चरित्र का विकास करना, व्यक्ति के चरित्र का विकास करना। बाह्य अनुशासन के साथ साथ आंतरिक अनुशासन को भी महत्व देना, मतलब अंदर से भी व्यक्ति खुद को कंट्रोल करे। व्यक्तित्व का विकास करना, जीवन को पूर्ण रूप से पवित्र बनाए रखने के लिए अंतिम उद्देश्य मोक्ष की ओर ले जाना। भौतिक जगत से चित्त का मतलब होता है ध्यान, ध्यान को हटाकर आंतरिक जगत की ओर ले जाना। वैदिक साहित्य, यज्ञ तथा कर्मकांडों और आध्यात्मिक रहस्यों को सांस्कृतिक निधि के रूप में संजोकर रखना। जो वैदिक साहित्य है, यज्ञ है, कर्मकांड है, आध्यात्मिक रहस्य है, इन सब को सांस्कृतिक निधि के रूप में संजोकर रखना। उपयुक्त शिक्षा के उद्देश्यों का तात्पर्य यह नहीं है कि प्राचीन काल में शिक्षा का उद्देश्य केवल धर्म शिक्षा चरित्र का निर्माण करना था। मतलब ये सारी चीज़ें पढ़ने से हमारे दिमाग में ये बात नहीं आनी चाहिए कि उस टाइम पर केवल धर्म की शिक्षा दी जाती थी। इस विषय पर बीजी गोखले क्या लिखते हैं? बीजी गोखले कहते हैं कि इस प्रणाली का आयोजन इस प्रकार का था कि जीवन के प्रति छात्र का दृष्टिकोण विस्तृत हो जाए। उस टाइम पर क्या उद्देश्य होता था? जीवन के प्रति जो दृष्टिकोण है उसको विस्तृत करना, उसमें ज्ञान की ज्योति जगे, उसकी बुद्धि प्रखर हो और उसके व्यक्तित्व के विकास द्वारा उसके अंदर चरित्र बल की स्थापना हो। किसके अंदर? बच्चे के अंदर, जो उस टाइम पर शिक्षा ग्रहण कर रहा है। यह सत्य है कि इस प्रणाली में धर्म शिक्षा को ज़्यादा महत्व दिया जाता था, परंतु साथ ही ज्ञान तथा साहित्य की शाखाओं के महत्व को भी भुलाया नहीं जा सकता। अल्टेकर के अनुसार यदि हम बात करते हैं तो ईश्वर भक्ति तथा धार्मिक भावना, चरित्र निर्माण, व्यक्तित्व का विकास, नागरिक सामाजिक कर्तव्य का पालन, सामाजिक कुशलता की उन्नति, राष्ट्रीय संस्कृति का संरक्षण और प्रसार, प्राचीन जो भारतीय शिक्षा थी उसके ये उद्देश्य थे। अब देख लो आप इसमें कितने उद्देश्य हैं। ईश्वर भक्ति है, धार्मिक भावना है, चरित्र निर्माण है, व्यक्तित्व का विकास है, नागरिक सामाजिक कर्तव्य का पालन है, सामाजिक कुशलता की उन्नति है, राष्ट्रीय संस्कृति का संरक्षण है, प्रसार प्राचीन ये सारी संस्कृति का संरक्षण भी और प्रसार भी। तो ये सारे क्या थे, प्राचीन जो भारतीय शिक्षा थी उसके उद्देश्य थे। अब हम बात करते हैं प्राचीन काल या वैदिक जो शिक्षा थी उसकी क्या-क्या विशेषताएं होती थी। पहली है गुरुकुल प्रणाली। तो उस टाइम पे जो शिक्षा दी जाती थी वो गुरुकुल में दी जाती थी। तो गुरुकुल शिक्षा प्रणाली प्राचीन समय में प्रचलित थी। छात्रों को क्या करना पड़ता था, जब वे बच्चे होते थे बाल्यावस्था में ही अपने माँ-बाप को छोड़कर गुरु गृह में प्रवेश करना पड़ता था। वहीं पर उनका अध्ययन कार्य चलता था, गुरु उनका संरक्षक होता था। शिक्षा प्रदान करने के साथ-साथ वह अपने शिष्यों के नैतिक आचरण की भी देखभाल करता था। तो गुरु जो होता था उस टाइम पे शिक्षा तो देता ही था, इसके साथ-साथ नैतिक आचरण भी बच्चों को सिखाता था, उसकी देखभाल करता था। इसके बाद अगला पॉइंट है उपनयन संस्कार। उपनयन संस्कार की यदि हम बात करते हैं तो जब गुरुकुल में दाखिला दिया लिया जाता था तो पहले बच्चे का उपनयन संस्कार उस टाइम पर किया जाता था। उपनयन संस्कार का मतलब होता है जीवन की एक अवस्था के समाप्त होने और दूसरी अवस्था के आरंभ होने से इसका मतलब है। और इसका शाब्दिक अर्थ हम देखें उपनयन का तो इसका मतलब होता है छात्र को गुरु के निकट ले जाना। अब यहाँ पर एक अवस्था खत्म हो जाती है, जो घर में रहने की अवस्था वो खत्म हो जाती है और दूसरी अवस्था बच्चे की शुरू हो जाती है। अब जो भी छात्र है गुरुकुल में शिक्षा लेना चाहते थे उनका क्या है, उनके लिए उपनयन संस्कार बहुत जरूरी, परम आवश्यक समझा जाता था। सभी का ये संस्कार किया जाता था, किसी के साथ इसमें कोई भी भेदभाव नहीं किया जाता था। बाद में क्या हुआ, ये जो संस्कार है वो केवल द्विजों का ही रह गया, शूद्रों को इससे वंचित कर दिया गया। अब द्विज की हम आगे पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ द्विज, द्विज वे होते थे जो उपनयन के पश्चात नया जीवन जिसका आरंभ हो गया वो द्विज है। तो जो लोग द्विज बने, आगे उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, ऐसे करके जो हुए हैं उनको द्विज कहा गया है। और जैसे शूद्र वगैरह इनको वंचित कर दिया गया था बाद में उपनयन संस्कार से। आठ से बारह वर्ष की उम्र इसके लिए उचित मानी जाती थी उस टाइम पर। इसमें क्या होता था, पहले बच्चे को माँ के साथ भोजन कराया जाता था, उसके बाद उसका मुंडन कर दिया जाता था, फिर उसको नहलाकर कोपिन धारण उसको करवाया जाता था। कोपिन बोलते हैं हम, एक लंगोट टाइप का होता था जो पुराने टाइम में, ये लगा लो आप जो गुरुकुल में बच्चे पढ़ते थे उनकी एक ड्रेस आप मान सकते हैं, लंगोट की तरह उनको बांधना पड़ता था। और यज्ञोपवीत का धारण करना भी परम आवश्यक माना जाता था। यज्ञोपवीत बोलते हैं जो जनेऊ होता है ना, जिसको तिरछा बांधते हैं हम, ब्राह्मण वगैरह अभी भी बांधते हैं, उसको भी धारण करना उस टाइम पर परम आवश्यक माना जाता था। फिर गुरु के आशीर्वाद, गुरु फिर बच्चे को आशीर्वाद देता था, उसको गायत्री मंत्र का जाप करवाता था, ठीक है। तो वास्तव में उपनयन के पश्चात छात्र का नया जीवन आरंभ होता था। इसी कारण से द्विज, इसके बाद बच्चे को क्या कहते थे, द्विज बोला जाता था। इसके बाद अगली जो हेडिंग है वो है हमारी आचरण के आधार पर प्रवेश। जब गुरुकुल में जब दाखिला होता था तो बच्चे का आचरण देखा जाता था, उस टाइम पर आचरण देखकर ही प्रवेश दिया जाता था। जो निम्न आचरण वाले छात्र होते थे उनका गुरुकुल में कोई स्थान उनको नहीं दिया जाता था। ब्रह्मचर्य की उस टाइम पर प्रमुखता होती थी। हर एक छात्र को अपना जो अध्ययन काल होता था उस दौरान ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता था। गुरु आश्रम में केवल ब्रह्मचारी ही रह सकते थे, जो विवाहित छात्र थे उनको कोई स्थान नहीं था वहाँ पर। ब्रह्मचारी छात्रों को सदा मतलब सादा और इंद्रिय निग्रह का पालन करना पड़ता था, सादा जीवन उनको जीना पड़ता था। अगला पॉइंट है गुरु सेवा। उनके लिए गुरु सेवा अनिवार्य थी। गुरु को बहुत ज़्यादा उस टाइम पर महत्व दिया जाता था। हर बच्चा अपने जो अध्ययन काल है उसमें गुरु की तन मन धन से सेवा करता था। आश्रम का जो भी कामकाज है वे छात्र करते थे। यदि कोई बच्चा उस टाइम पर आज्ञा नहीं मानता था अपने गुरु की तो उसको कठोर दंड दिया जाता था। गुरु को ये मान लो ईश्वर का रूप मानकर उसकी भक्ति और श्रद्धा से उसको पूजा जाता था उस टाइम पर। फिर बात करते हैं शिक्षा में भौतिकता भी थी उस टाइम पर। हम ये नहीं कह सकते कि केवल धर्म की शिक्षा दी जाती, धर्म प्रधान शिक्षा नहीं थी। इसके साथ साथ क्या था, साहित्य, दर्शन, इनके अलावा उस टाइम पर व्यावसायिक विषय भी थे। उस टाइम पर देखिए चिकित्सा है, शस्त्र विद्या है आदि की शिक्षा दी जाती थी। जनसाधारण को लौकिक शिक्षा भी दी जाती थी। फिर बात करते हैं जो शिक्षा थी वो उसमें व्यवहारिकता भी थी। ऐसी शिक्षा भी दी जाती थी जिसको हम अपने व्यवहार में ला सके, जिसको हम यूज कर सके। शिक्षा में व्यवहारिकता का भी महत्व दिया जाता था। गुरु आश्रम में सेवा करते समय देखिए छात्र क्या करते थे, जीवन में काम आने वाली शिक्षा को भी ग्रहण करते थे। कैसे आश्रम में जो काम है वे बच्चे करते थे, उन गायों को वनों में चरा कर लाते थे तो इससे पशुपालन सीख जाते थे बच्चे। जो भूमि होती थी आश्रम की वहाँ पर कृषि वगैरह करते थे तो कृषि करना भी बच्चे वहाँ से सीख सक सीख लेते थे।
उस टाइम पे देखिए भिक्षा की प्रवृत्ति होती थी, भिक्षावृत्ति होती थी। हर एक बच्चे को खुद के लिए, अपने गुरु के लिए, भरण पोषण के लिए भिक्षा मांगनी पड़ती थी। हर छात्र भिक्षा माँगता था। उस टाइम पर वैदिक काल में इसको बुरा नहीं माना गया है। गृहस्थ सहर्ष द्वार पर आए हुए, देखिए जिसके भी घर में बच्चे जाते थे तो सभी सहर्ष का मतलब खुशी से भिक्षा देते थे। द्वार द्वार पर शिक्षा मांगने से क्या होता था, छात्र के अंदर विनय, सामाजिकता, इनकी भावना उत्पन्न होती थी। इसके बाद आगे है शिक्षा व्यक्ति के लिए थी उस टाइम पर। वैदिक काल में सामूहिक शिक्षा की अपेक्षा व्यक्तिगत शिक्षा को ज़्यादा महत्व दिया गया है। गुरु प्रत्येक छात्र की उन्नति का प्रयत्न करता था उस टाइम पर। शिक्षा में प्रमुख रूप से उन सिद्धांतों पर बल दिया जाता था जिनको अपनाकर व्यक्ति मानसिक और आध्यात्मिक विकास कर जीवन के परम लक्ष्य को प्राप्त कर सके। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि शिक्षा जो है उस टाइम पर व्यक्ति के उन्नयन का माध्यम मानी जाती थी। फिर बात करते हैं उस टाइम पर टाइम कित मतलब जो अध्ययन है उसका क्या काल होता था। उस टाइम पर 12 साल तक भी होता था, 36 साल तक भी, 48 साल तक भी। जो बच्चे उस टाइम पर 24 साल तक अध्ययन करते थे उनको वसु कहते हैं, कहते थे उस टाइम पर। 36 साल वाले को रुद्र और 48 साल वाले छात्रों को आदित्य कहते थे। जनरली हम बात करें तो 24 साल तक बच्चे जो है उसमें अध्ययन करते थे गुरुकुल में। फिर बाह्य नियंत्रण से मुक्त जो गुरुकुल होता था उस पर उस टाइम पे जो राजा होता था या कोई पूंजीपति है उसका कोई भी नियंत्रण नहीं होता था, वो अपने आप में स्वतंत्र होता था गुरुकुल। राजा जो होता था केवल शिक्षा के विकास में उसका मार्गदर्शन करता था गुरुकुल का और धन द्वारा सहायता करता था, परंतु शिक्षा संस्थाओं के आंतरिक प्रशासन में किसी भी तरह का दखल नहीं देता था। इस विषय में इसको आप छोड़ दीजिए, यहाँ पर इंग्लिश में कुछ स्टेटमेंट थी वो मैंने यहाँ से हटा दी है। आगे बात करते हैं कि उस टाइम पर शिक्षा प्रणाली कैसी थी, टीचिंग सिस्टम कैसा था, मेथड कैसा था। सबसे पहले उस टाइम पर देखिए मौखिक शिक्षण दिया जाता था। उस टाइम पर लेखन का इतना विकास नहीं हुआ था, तो इस कारण जो अध्यापन की प्रणाली थी वो मौखिक होती थी। गुरु क्या करता था, शिष्य के सामने अनेक ग्रंथ इनके भाष्य प्रस्तुत करता था, मतलब बोलकर इनको बताता था। बच्चे ध्यान लगाकर सुनते थे और बाद में फिर एकाग्र होकर उसको एकाग्रचित करते थे और उस पर चिंतन करते थे। अगले दिन पहले क्या करता था गुरु, पिछला सुनता था, उसकी मौखिक परीक्षा लेता था, उसके बाद आगे की चीज़ें कराई जाती थी।
फिर है मनन तथा चिंतन। मंत्र तथा भाष्यों को कंठागर मतलब याद करने के बाद उन पर चिंतन मनन किया जाता था। मनन के द्वारा जो है उनके आंतरिक अर्थों को समझा जाता था कि भाई इसका मतलब क्या है। यदि बच्चों को उस टाइम पर मंत्र याद कराए जा रहे हैं तो उन मंत्रों का क्या मतलब है, उनके ऊपर जो है चिंतन मनन कराया जाता था। मनन तथा चिंतन से उनके अंदर आत्म साक्षात्कार की भावना उदय होती थी। इसी कारण इस युग में स्वाध्याय तथा मनन पर अधिक बल दिया गया है। फिर है उच्चारण पर बल उस टाइम पर दिया जाता था। शिक्षा में शब्दों के ठीक उच्चारण को पर जो है विशेष बल दिया जाता था। गुरु अपने शिष्य के प्रत्येक शब्द के उच्चारण का मतलब हर एक शब्द का उच्चारण जो है कराया जाता था उस टाइम पर। पहले गुरु करता था, उसके बाद जो है छात्र से कराया जाता था। छात्र उसका अनुकरण करके जो है फिर उनका उच्चारण अच्छे से करते थे, सीख लेते थे उच्चारण बच्चे। फिर आगे है वाद विवाद की प्रमुखता। उस टाइम पर वाद विवाद भी कराया जाता था, विशेष स्थान था वाद विवाद का। कोई यदि मतभेद हो जाता था तो उस पर जो है उसका सॉल्यूशन करते थे वाद विवाद के द्वारा। छात्र आपस में वाद विवाद करते थे। छात्रों को विषय के पक्ष और विपक्ष में पूरी आज़ादी होती थी। बच्चों को मतलब कोई भी चीज टॉपिक है जिसके ऊपर वाद विवाद चला हुआ उसके पक्ष में भी बोल सकते थे, उसके विपक्ष में भी बोल सकते थे। जटिल समस्याओं का समाधान प्रश्न और उत्तर द्वारा किया जाता था। छात्र केवल निष्क्रिय श्रोता नहीं होते थे, जरूरत पड़ने पर गुरु से अपनी शंकाओं का समाधान भी बच्चे करते थे। आगे हम बात करते हैं कि उस टाइम पर क्या-क्या टॉपिक्स बच्चों को पढ़ाए जाते थे। पाठ्य विषय। वैदिक काल में पाठ्य विषय का मुख्य रूप से देखिए व्याकरण, कल्प, ज्योतिष, छंद और निरुक्त, ये विषय थे उस टाइम पर। कुछ लोगों का भ्रम है कि प्राचीन काल में पाठ्यपुस्तक क्रम केवल धर्म प्रधान था। अब कुछ लोग मानते हैं कि उस टाइम पर केवल धर्म प्रधान चीज़ें पढ़ाई जाती थी, परंतु यह धारणा बिल्कुल गलत है, असत्य है। वैदिक काल में पाठ्य विषयों का अधिक विस्तार हो गया था। पाठ्यक्रम में पूरा का मतलब होता है आध्यात्मिक विधा या विद्या, अपरा होता है संसारिक का जो ज्ञान होता है, वो दोनों उस टाइम पर दिए जाते थे। पूरा विधा भी विद्या और अपरा विद्या। छंदोग उपनिषद इस बात की पुष्टि करता है कि सनत कुमार के कल्प प्रश्न पर नारद उत्तर देते थे, देते हैं। अब उसमें उस पुराने टाइम पर क्या उत्तर दिया गया है देखिए, छंदोग्य उपनिषद के अंदर कहा गया है कि नारद जी कहते हैं, उसमें एक बात लिखी हुई है कि वेदों के अतिरिक्त वैदिक व्याकरण, कल्प राशि उस टाइम पर गणित को बोलते थे, देव विद्या, भूत विद्या, नक्षत्र विद्या आदि अनेक विधा विधाओं को जानते थे। देखिए नारद उस टाइम पर जानेगा कैसे, जब पढ़ा होगा उस टाइम पर। इसका मतलब यह है कि वैदिक व्याकरण, गणित है, देव विद्या है, भूत विद्या, नक्षत्र विद्या, इन सब की शिक्षा दी जाती थी। तर्कशास्त्र को भी पाठ्यक्रम में विशेष स्थान दिया जाता था। इसके अतिरिक्त राशि विद्या, निधि विद्या, एकापन तथा शिक्षा विद्या का भी अध्ययन होता था। तो इस वीडियो के अंदर हमने वैदिक एजुकेशन सिस्टम पढ़ा है, एंशियंट एजुकेशन सिस्टम। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट जरूर डालिए।